तो narendra modi जी एक न्यूज़ चैनल के कॉन्क्लेव में पहुंचे और 45 मिनट उन्होंने एक अच्छा स्पीच दिया। अब पॉइंट ये है इसमें, मतलब बहुत से पॉइंट्स है, बट एक जो मेरे को बहुत अच्छी बात लगी, मैंने सोचा आपके साथ साझा कर दूं। अगर आप बद्रीनाथ जी के गए हैं, बद्रीनाथ जी है ना, उत्तराखंड में पड़ता है, पहाड़ पे आपको चढ़ के जाना पड़ेगा, मतलब गाड़ी से ड्राइव करके आप पहाड़, एक पहाड़ चढ़ोगे, दूसरे फिर उतरोगे, फिर दूसरा पहाड़ चढ़ोगे। तो सफ़र बहुत ही जटिल है और आनंदमयी है, बहुत आनंद आता है वहां पे पहुंच के, तो आपको और भी अति आनंद आएगा। तो जब आप वहां पहुंचते थे तो पहले आपको वहां पे देखने को, पढ़ने को मिलता था भारत का अंतिम गांव माना। जी हाँ, माना वहां पे एक गांव है, एक विलेज है छोटा सा, जहां पे ये लिखा रहता था भारत का अंतिम गांव। तो narendra modi जी का विजन मतलब बहुत ही अलग सोचते हैं, हटके सोचते हैं, तो मानना पड़ेगा। जो इतनी चीजें कर दिखाई, वो चीजें कर दिखाई जिसको लोग सोच नहीं सकते थे, है ना, कि आर्टिकल 370 वाला मस-, मसला हट जाएगा, ये सारी चीजें हो जाएंगी, अयोध्या का राम मंदिर, यही सोचने लगे थे लोग कि बीजेपी का सिर्फ एक मुद्दा है लोगों को मूर्ख बनाने के लिए, वोट लेने के लिए, लेकिन वो कर दिखाया। ये एक हटके सोच है, मतलब छोटा लगेगा आपको, ये खुद भी अपने मुख से बोले, बट ये बहुत दूर की सोच है कि वहां पे उन्होंने कर दिया भारत का प्रथम गांव, पहला गांव। तो जो लोग आखिरी आखिरी कहते थे उसको उन्होंने कहा भारत का पहला है वो, यानी कि जिसको सबसे नीचा समझते थे उसको सबसे ऊपर लाके खड़ा कर दिया।
वो गांव जिन्हें पहले आखिरी गांव कहा जाता था, हमने पूरी मानसिकता बदली। जैसे पहले पिछड़े डिस्ट्रिक्ट कहते थे, मैंने कहा नहीं, they are the aspirational district. जिसको आखिरी गांव कहा जाता था, मैंने कहा नहीं, वो हिंदुस्तान के पहले गांव है। अगर पूरब में है तो पहली किरण वहीं आती है और पश्चिम है तो आखिरी किरण उसको सलाम करके जाती है। अभी इस कार्यक्रम को लॉन्च हुए करीब एक साल हुआ है। इस दौरान 17 मेरे कैबिनेट मंत्री इन दूर दराज के गांवों पर रात्रि मुकाम करके आए हैं और कुछ तो गांव ऐसे हैं जहां माइनस फिफ्टीन डिग्री टेम्परेचर है। कहने का तात्पर्य यह है कि आपको जो दिखता है ना, वो तो बहुत छोटी सी चीज आपको पता है। हमारे मंत्री हर ऐसी जगह पे जा रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, वो उनके बीच रात बिताना, उनसे बातें करना, उनके सुख दुख को समझना।
क्या ये काम कोई चुनाव के फायदे के लिए होते हैं क्या? आ, वो गांव जहाँ मुश्किल से पचास की बस्ती है, सौ की बस्ती है, पहुंचने में तीन-तीन दिन लग जाते हैं, लेकिन एक कमिटमेंट है। चुनाव तो आते हैं जाते हैं साथियों, जिम्मेवारियां होती है।
हम्म? एक हटके सोच। और मुझे ये सुन के बहुत अच्छा लगा कि हमारे बद्रीनाथ में जो एक गांव है, जो वहाँ के लोग हैं, वो भी अब कितना आत्मसम्मान महसूस करते हैं जब वहाँ पे लिखा जाता है bharat ka pehla gaon, और फिर लोग वहाँ पे पहुँचते हैं, सेल्फी लेते हैं ये सोचते हुए कि ये है bharat ka pehla gaon, है ना। और फिर उसके आगे आप जाओगे तो अगर आपको सरस्वती नदी के दर्शन करने हैं, सरस मतलब इस पूरे ब्रह्मांड में आप पूरी पृथ्वी घूम लो, अगर आपको सरस्वती नदी के दर्शन करने हैं तो आपको जाना पड़ेगा बद्रीनाथ। और बद्रीनाथ में माना जो गांव है वहां पे आप थोड़ा सा पैदल चलोगे, बिल्कुल जरा सा, तो आपको सरस्वती नदी का उद्गम स्थल भी मिलेगा। मतलब वहां पे आपको दर्शन होंगे और वहीं से सरस्वती जी पृथ्वी में समा जाती है। तो ये भी क्या है, मैं थोड़ा सा आपको इन शॉर्ट समझा देता हूं। तो जब वेद व्यास जी ने हमारे जो शास्त्र है इनको प्रकाशित किया है ना, तो इसमें उन्हों उनके जो राइटर बने वो बने थे गणेश जी, है ना। वेद मतलब ये है कि वेद व्यास जी ने शास्त्र जो श्लोक थे उनको बोला, है ना, उनको बोला और गणेश जी ने लिखा। तो इसमें गुफा है, अगर आप वहां पे जाएंगे तो आप दर्शन करेंगे साक्षात कि दो गुफाएं दिखेंगी और उनकी दूरी बहुत है। तो एक गुफा में बैठे थे वेद व्यास जी और एक में थे गणेश जी। तो वो उनके राइटर बने। तो वेद व्यास जी ने लेकिन एक शर्त रखी थी कि मैं एक बार ही कहूंगा, जो भी कहूंगा एक बार कहूंगा, उसको रिपीट नहीं करूंगा। गणेश जी ने कहा बिल्कुल, क्योंकि साक्षात गणेश जी थे तो उन्होंने भी कहा कोई दिक्कत नहीं है, तो वो एक बार में ही लिख देंगे। यही चल रहा था, वहीं से सरस्वती नदी जी बहती, इतना तीव्र, मतलब आप वहां पे जाओगे ना, आपको इतना तीव्र वहां पे बहाव है, फ्लो है। तो इससे खलखल से परेशानी होने लगी, क्योंकि जैसे मैंने बताया कि ऊपर वेदव्यास जी, नीचे गणेश जी, मतलब गुफा में डिफरेंस है, दूरी है, तो उनको बाधा आने लगी थी। तो ऐसे में वहां पे श्राप दिया गया था सरस्वती जी को, और वहीं से वो पृथ्वी में समा जाती है वहीं से, और फिर वो सीधे अंदर होते होते सीधे संगम में निकलती है। तो ये है, अब आप समझिए, मतलब हमारी भारत में हम हमारे सनातन धर्म को देखेंगे, संस्कृति को देखेंगे, इतना सुंदर है, इतना आनंद में आपको आनंद आ जाएगा। वो गांव, वहीं से आगे जब पांडव गए थे ना युधिष्ठिर महाराज एक श्वान के साथ, वही है स्वर्गारोहणी, स्वर्ग जाने का जो रास्ता है, बहुत सुंदर, आप जा सकते हैं, पैदल जा सकते हैं। वहीं पे वसुधारा है, है ना, ऊपर से धारा आती है, आनंद आ जाएगा। थोड़ा सा आपको हो सकता है ग्लेशियर पे भी चलने का आनंद प्राप्त हो जाए। वहीं पे पूरा का पूरा आपको ऐसा महसूस होएगा कि आप बैकुंठ में पहुंच चुके हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही है। I hope आप अगर नहीं गए तो जाएंगे, और मोदी जी ने जो बात कही वो सुन के आनंद आ गया। इस वीडियो में इतना ही है। जय हिंद।